हाय गुड मॉर्निंग सत श्री अकाल आदाब नमस्कार वनक्कम और जय हिंद दोस्तों। मैं हूं DR NAVNEET KALRA और आज की Good News। हाँ, हालांकि Good News से पहले मुझे सुबह सुबह सैड न्यूज़ मिल गई कि मेरे सगे रियल चाचा जी की डेथ होगी। पहले चाचा जी की डेथ हुई सड़क पे बिना ऑक्सीजन के, और आज चाचा जी भी कोविड से चले गए। पता नहीं अभी क्या क्या और सुनने को मिलेगा और किस किस को और खोना पड़ेगा। चलो, मेरा काम है Good News बताना। मैंने पहले भी वादा किया था, सीने के अंदर कितने भी दुख क्यों ना हो, मैं Good News बताता रहूँगा, क्योंकि Good News इंडिया के लिए है। हाँ, आज की Good News यही है कि केसेस लगातार कम होते जा रहे हैं। दो दशमलव एक एक लाख केसेस आए हैं, दो दशमलव आठ दो लाख केसेस रिकवर हुए हैं, एक्टिव केसेस चौबीस लाख रह गए हैं और डेथ तीन हज़ार आठ सौ इकतालीस हुई हैं। और फिर शॉर्ट में बता देता हूँ कहाँ से केसेस ज़्यादा हैं। ज़्यादातर केसेस वहीं से ही हैं जो मैं हमेशा बताता आया हूँ। सबसे ऊपर इस समय जो केसेस हैं तम, तमिलनाडु में हैं, तैंतीस हज़ार सात सौ चौंसठ केसेस, चार सौ पचहत्तर डेथ हुई हैं, तो तमिलनाडु में सबसे ज़्यादा केसेस हैं। उसके बाद नंबर आता है केरला का, जहाँ अट्ठाईस हज़ार से ऊपर केसेस आए, एक सौ इक्यावन डेथ हुई। लेकिन महाराष्ट्र में अभी भी डेथ सबसे ऊपर है, नौ सौ बानवे डेथ कम होने का नाम नहीं ले रही है। महाराष्ट्र में चौबीस हज़ार के आसपास केसेस आए हैं। कर्नाटका में छब्बीस हज़ार केसेस आए हैं, पाँच सौ तीस डेथ हुई हैं। तो कुल मिला के आंध्रा में अठारह हज़ार केसेस हैं, निन्यानवे डेथ हुई हैं। तो कुल मिला के पूरा जो साउथ इंडिया है वहाँ पे हालात ख़राब हैं। महाराष्ट्र सुधरता जा रहा है और महाराष्ट्र से एक Good News ये है कि मुंबई, मुंबई में पहली बार बहुत कम केसेस हैं। अप्रैल तेरह के बाद सिर्फ चौंतीस डेथ हुई हैं और तेरह सौ के आसपास केसेस आए हैं। तो बहुत ही अच्छी खबर है मुंबई वालों के लिए, आमची मुंबई के लिए। लेकिन अब इसी के साथ मैं पहले बता दूं कि अगर मुंबई आगे है तो दिल्ली भी उसके साथ साथ चल रहा है। दिल्ली से भी अच्छी खबर है, दिल्ली में भी चौदह सौ के आसपास केसेस आए हैं और चौदह सौ इक्यानवे, एक सौ तीस डेथ हुई हैं। पॉजिटिविटी रेट दो दशमलव जीरो से नीचे जा चुका है। और क्या दिल्ली में लॉकडाउन हटेगा? देखो, मुझे ऐसा लगता है और मेरी ये सलाह है, मेरा ये मानना है, हालांकि मैं कोई सलाह देने वाला होता नहीं हूँ, मुझे लगता है कि सेलेक्टिव लॉकडाउन अभी रहना चाहिए। वीकेंड का लॉकडाउन अभी कम से कम एक दो महीने तक ज़रूर रहना चाहिए। हालांकि मेरा बस चलता, अगर मैं यहाँ का करता धरता होता तो मैं तो छः महीने तक वीकेंड लॉकडाउन लगाता अभी, क्योंकि वैक्सीन अभी पूरी तरह से मिल नहीं पाएगी। तो जब तक वैक्सीनेशन ना हो जाए तब तक मुझे लगता है कि ये वीकेंड का लॉकडाउन होना चाहिए। लेकिन वो भी बात सच है कि देश देश के आर्थिक हालात को भी मद्देनज़र रखना पड़ता है, सब चीज़ों का देखना पड़ता है, कोई भी एक चीज़ क्या करें, सब कुछ इंपॉर्टेंट है।
चलो एनीवेज लॉकडाउन तो खुलेगा दिल्ली में इस इकतीस के बाद, लेकिन क्या क्या खुलेगा क्या क्या बंद रहेगा, कितने टाइम के लिए खुलेगा, ये सब चीज़ें देखने वाली होंगी। मुझे नहीं लगता अभी पूरा फुल लॉकडाउन खुलेगा, आंशिक रूप से खुलना शुरू हो जाएगा और धीरे धीरे खुलता जाएगा। और मुझे साथ में ये भी लगता है जो इस बार जो सेकेंड वेव आई है वो स्कूलों के खुलने के बाद आई है और इस बात का डर था क्योंकि स्कूल सबसे ख़तरनाक जगह होती है, क्योंकि और सबसे आखिर में स्कूल ही खुले थे अगर आपको ध्यान हो तो। तो अब यही डर है कि स्कूल जब दोबारा, अभी तो पता ही नहीं खैर अब तक कब खुलेंगे स्कूलों का कुछ अता पता ही नहीं है। चलो उसको तो बात छोड़ो। ये थी दिल्ली की बात और बाकी राज्यों का भी बता देता हूँ, बाकी राज्यों के हालात कहाँ कहाँ बेहतर हैं। दिल्ली के अलावा यूपी के हालात बेहतर हैं, तीन हज़ार केसेज आए, एक सौ तिरानवे डेथ हुई हैं। राजस्थान में तीन हज़ार आठ सौ छियासी केसेज आए, एक सौ सात डेथ हुई हैं। मध्य प्रदेश में दो हज़ार के आसपास केसेज आए, बहत्तर डेथ हुई हैं। बिहार में दो हज़ार छब्बीस सौ के आसपास केस आए, निन्यानवे डेथ हुई हैं। पंजाब में चार हज़ार के आसपास केस आए, एक सौ पचासी डेथ। पंजाब और महाराष्ट्र डेथ के मामले में बिल्कुल भी नीचे नहीं आ पा रहे हैं। हिमाचल में तेरह सौ पैंसठ डेथ आई हैं, चवालीस डेथ हुई हैं। तो ये था कुल मिला के पूरे भारत का नक्शा जो काफ़ी हद तक नॉर्थ इंडिया में सेटल चल रहा है। महाराष्ट्र में भी केसेस काफ़ी कम होते जा रहे हैं, हालांकि डेथ अभी कम नहीं हो पा रही है महाराष्ट्र में, और साउथ इंडिया का हाल अभी बुरा है। दो बीस करोड़ वैक्सीन का भी करीब करीब लग, लग चुकी हैं, जिसमें से चौंतीस परसेंट वैक्सीन पैंतालीस साल से ऊपर वालों को लगी हैं। और अच्छी बात है, बीस करोड़ लग गई हैं तो। और वैक्सीन अपोलो हॉस्पिटल की एक स्टडी आई है कि वैक्सीन जो नए म्यूटेंट वायरस है उसके ख़िलाफ़ भी इफ़ेक्टिव हैं। और अब एक स्टडी वो लोग कराने जा रहे हैं अपने हेल्थ वर्कर के ऊपर अपोलो हॉस्पिटल की, देखेंगे कि वैक्सीन का कितना असर है। तो ज़्यादातर डॉक्टर जो मारे गए उनमें से काफ़ी लोग ऐसे भी थे जिन्होंने वैक्सीन नहीं लगवाई थी, ये देखा गया। और तो वैक्सीन लगवाना ज़रूरी है। और कल परसों से एक फेक न्यूज़ मुझे लग रहा है घूम रही है, पता नहीं कौन से नोबल प्राप्त एक साइंटिस्ट ने बोल दिया जिस जिसने वैक्सीन लगवाई वो दो साल के अंदर मर जाएगा। मतलब इस तरह की न्यूज़ कौन सर्कुलेट कर रहा है और इनके ऊपर तो बहुत बड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। इस तरह की न्यूज़ जो सर्कुलेट हो रही है, आधे से ज़्यादा फेक न्यूज़ होती हैं, नाइन्टी परसेंट फेक न्यूज़ होती हैं, लेकिन लोग इतने डर जाते हैं। कल से मुझे अनगिनत मैसेज आ गए इस न्यूज़ के, फेक न्यूज़ के, कि दो साल में मर जाएंगे सर, हमने तो लगवा ली। <laughs> वैसे भी कौन सा जिंदे के समान है हम, <laughs> इतने पोल्यूशन में रह रहे हैं जो। भाई ये सोच के हम तो पहले से ही मरे हुए हैं। मैं तो ये पहले ही, हम तो पहले ही सोच के चलते हैं हम तो मरे हुए के समान ही हैं, हम जिंदा थे ही कब जो हम मर जाएंगे। भाई हिंदुस्तानियों पे कोई असर नहीं होना किसी का, तो चुपचाप वैक्सीन लगवाओ। और इसके अलावा हमारे पास कोई चारा भी नहीं है। और बाकी रही से कसर एक ये इस कांड ने पूरी कर दी, बाकी रही से कसर बाबा जी ने पूरी कर दी है। कुल मिला के सोने पे सुहागा हो रहा है जो भी हो रहा है। और वैसे भी वैक्सीन है कहाँ, शॉर्ट हो रही है वैक्सीन तो फिर धीरे धीरे मिलेगी धीरे धीरे चलेगा, कारवां चलता रहेगा धीरे धीरे पहुँच जाएँगे 2022 तक, जाके कुछ ना कुछ हो ही जाएगा, है ना? कुछ वायरस बेचारा थक जाएगा, कुछ इधर वैक्सीनेशन हो जाएगा, बीस करोड़ हो गए हैं, तब तक इस साल के अंत तक सरकार ने बोला ही है कि हम 200 से ऊपर करोड़ वैक्सीन अवेलेबल करा देंगे। तो उम्मीद है 2022 एक अच्छा साल होगा, उम्मीद है शायद, और उम्मीद पे दुनिया कायम है। लेकिन चलो चलता हूँ दिल तो नहीं है मेरा अच्छा, क्योंकि चाचा जी की डेथ हो गई है, और कल रात को ही एक इंट्यूशन हो रहा था कि कुछ गड़बड़ होने जा रहा है। बहुत मन भारी था रात को, और शायद मैंने इसीलिए एक सॉन्ग भी डाला था, क्योंकि मुझे अंदर से लग रहा था कि कुछ होने जा रहा है, और मुझे इस बात का अंदेशा था कि वो चले जाएंगे, हालांकि तब तक वो ठीक थे। लेकिन चलो एनीवेज क्या करें, भगवान उनकी आत्मा को शांति दे। <sighs> बाय। अब लोग कहेंगे कि आपने अपने अंडर में क्यों नहीं एडमिट किया। सर वो एडमिट यहाँ नहीं थे, मेरठ में एडमिट थे, वहीं रहते थे, उधर ही। Thank you, bye.